दोस्तों, ग्रामीण डाक सेवक यूनियन को लेकर एक नया अपडेट दिया था डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने, डाक विभाग ने। 15 फरवरी 2024 को ये लेटर इशू हुआ और ये किस बारे में है तो हम इसका पूरा डिटेल देखेंगे। फिलहाल आप देखिए जितने भी जनरल सेक्रेटरी हैं जीडीएस यूनियन के, उन सभी को ये लेटर इशू हुआ है। यहाँ देख सकते हैं, to the general secretary all India Gramin Dak Sevak union, national union of Gramin Dak Sevak, Bharatiya Gramin Dak Sevak Karmachari Sangh और all India postal employees union Gramin Dak Sevak. तो इन सभी यूनियन के जनरल सेक्रेटरी को लेटर इशू हुआ है। सब्जेक्ट में अगर आप देखेंगे तो regarding formulation of separate distinct category of GDS BPM, GDS ABPM and GDS packer. आपको पता है कि ग्रामीण डाक सेवक में तीन कैटेगरीज हैं। सबसे पहला है बीपीएम, उसके बाद जीडीएस एबीपीएम और तीसरा है डाक सेवक, टीएस जिसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। तो ये तीन कैटेगरीज हैं ग्रामीण डाक सेवक में कार्य करते हैं तीनों कैटेगरीज, और तीनों लगभग सेम ही हैं। जो सर्विस कंडीशंस हैं तीनों की वो लगभग तीनों की सेम है। एक ही कैटेगरी है ग्रामीण डाक सेवक, उसी को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। और ये लेटर किस बारे में है दोस्तों, तो आप यहाँ देख सकते हैं। It is to inform that various communications have been received from service associations requesting that three there are three categories of employees in GDS but they all have the only one category of service association. आपको पता है कि ग्रामीण डाक सेवक के तीनों कैटेगरी के लिए एक ही यूनियन है, जीडीएस यूनियन जिसको बोलते हैं। उसके नाम अलग अलग हैं लेकिन वो कार्य तीनों एक ही मुद्दे के लिए करते हैं। जो ग्रामीण डाक सेवक के मुद्दे हैं बहुत सारे पेंडिंग हैं ग्रामीण डाक सेवकों को लेकर, उस डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए जो भी स्टेप्स उठाए जाते हैं सारे यूनियन एक ही स्टेप्स लेते हैं। लेकिन ये जो ऑर्डर है इसमें आप देख सकते हैं तीनों कैटेगरी के लिए अलग अलग यूनियन बनाने के लिए बोला गया है। जैसे जी डी एस बी पी एम अगर है तो उनके लिए अलग यूनियन होगा, और ए बी पी एम है तो इनके लिए अलग यूनियन होगा, और डाक सेवक अगर हैं तो इनके लिए अलग यूनियन होगा। हालांकि इसका विरोध किया जा रहा है, यूनियन ने इस आदेश को वापस लेने की मांग की है, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। फिलहाल देखिए दोस्तों, इन तीनों कैटेगरी के लिए अलग अलग यूनियन बनाने के लिए आदेश किया गया है और ये ग्रामीण डाक सेवक के हित में नहीं है दोस्तों, क्योंकि अगर तीनों के लिए एक यूनियन काम करती है तो उसको एक मजबूत संघ कहा जा सकता है, और अगर तीनों के लिए अलग अलग यूनियन कार्य करेगी तो इसमें थोड़ा सा यूनियन के बंटने के चांसेस है और हो सकता है प्रॉपर अटेंशन ना मिले। लेकिन डिपार्टमेंट का ऐसा कहना है कि अगर तीनों के लिए अलग अलग यूनियन कार्य करेगी तो तीनों की डिमांड्स जल्दी फुलफिल होगी। लेकिन इसका उल्टा होगा, क्योंकि आपको पता है अगर तीनों बट जाएंगे तो फिर उसमें जो संघ में जो संख्या है वो कम हो जाएगा और यूनियन के कमज़ोर होने के भी चांसेस हैं, तो इसलिए इसका विरोध किया जा रहा है। नीचे देखिए, आप देख सकते हैं नीचे एक लेटर है ऑल इंडिया ग्रामीण डाक सेवक यूनियन का। इसी के बारे में मैं चर्चा कर रहा था कि विरोध हुआ है। छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस को ये लेटर इशू हुआ और ये सेक्रेटरी को भेजा गया है, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के जो सेक्रेटरी हैं। इसमें देख सकते हैं regarding proposed formation of union for set distinct category B P M, A B P M and G D S packer. यहाँ उसका रीज़न बताया गया है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट को, क्योंकि जो आदेश पारित हुआ है अलग अलग यूनियन बनाने के लिए वो सक्सेस नहीं हो पाएगा, उससे और परेशानियां बढ़ेंगी ग्रामीण डाक सेवकों के लिए। और उसके लिए क्या तर्क दिया गया है यूनियन द्वारा, तो हम देखेंगे उसको।
सबसे फ़र्स्ट में देखिए there are same recruitment rules and the same system for recruitment the qualifications required for appointment of all this post are identical सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों कि जो रिक्रूटमेंट रूल है, जो भर्ती की प्रक्रिया है, वो तीनों के लिए सेम है। और क्वालिफिकेशन भी तीनों के लिए सेम है तो जो पोस्ट है वो अलग अलग कैसे हो सकते हैं? वो भले ही अलग अलग हैं, लेकिन जो कार्यशैली है वो लगभग तीनों का बराबर ही है। और सेकंड में देखिए in many cases one person performs the work of both G D S B P M and A B P M बहुत सारे बी में हमने देखा सिंगल हैंड में अगर जो बी पी एम है, वही ए बी पी एम का भी कार्य करते हैं, और जो ए बी पी एम है, वो बी पी एम का भी कार्य करते हैं। तो ये चलता है दोनों में तो इसलिए दोनों का नाम जो नॉमेनक्लेचर है वो अलग है, लेकिन जो कार्य है वो सेम है। और देखिए एग्जाम्पल में बताया गया है कि जो एसपीएम या पीए हैं, जो एसओ या एचओ में कार्य करते हैं, वो पोस्टमैन का कार्य नहीं करते और पोस्टमैन भी पीए या एसपीएम का कार्य नहीं करते। तो वो दोनों डिफरेंट पोस्ट हैं, लेकिन यहाँ पर बीपीएम एबीपीएम का कार्य कर सकते हैं और एबीपीएम भी बीपीएम का कार्य कर सकते हैं तो वो पोस्ट भी अलग अलग नहीं होना चाहिए, उसको सेम माना जाए। और थ्री में देखिए, rule three A deals with the terms and conditions of engagement. Sub rule four thereof read as follows. A sevak can be transferred from one post unit to another post unit in public interest administration and vigilance ground. You will get, agree that a postman cannot be transferred as PA. वही बताया गया है यहाँ पर, एक पोस्टमैन का पीए में ट्रांसफ़र नहीं हो सकता, एक पीए का पोस्टमैन में ट्रांसफ़र नहीं हो सकता। बीपीएम का एबीपीएम में ट्रांसफ़र हो सकता है और एबीपीएम का भी बीपीएम में ट्रांसफ़र हो सकता है और एबीपीएम का जीडीएस पैकर में भी ट्रांसफ़र हो सकता है। ये सब तर्क दिया गया है यहाँ पर। तो लगभग इससे ये साबित हो जाता है तो जो ग्रामीण डाक सेवक है वो सेम कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, ना कि अलग अलग तीन कैटेगरी को। नॉमेनक्लेचर भले अलग अलग हो सकता है, लेकिन जो कार्य प्रक्रिया है, जो शैली है कार्य करने की, वो लगभग सब सेम है, सर्विस कंडीशन भी सेम है। तो इसमें कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। इस आदेश को वापस ले लिया जाए ताकि जो यूनियन है ऑल इंडिया ग्रामीण डाक सेवक, इसके अलावा भी बहुत सारे यूनियन है ग्रामीण डाक सेवक के, वो एक ही मुद्दे को, वो तीनों के मुद्दे को लेकर अकेला खड़ा रहे, ना कि अलग अलग बट जाए इसमें। तो इसलिए इस आदेश को वापस लेने के लिए बोला गया है, रिक्वेस्ट किया गया है यूनियन द्वारा, बोल सकते हैं। और ये कुछ रीज़न बताया गया है, ये एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी सही नहीं होगा और ये अच्छे संकेत नहीं है ग्रामीण डाक सेवकों के लिए। और जीडीएस एक ही कैटेगरी है तो इसको अलग अलग करने की कोशिश ना की जाए। आपको क्या लगता है दोस्तों इसके बारे में, क्या अलग अलग यूनियन होना चाहिए या तीनों कैटेगरी का एक ही यूनियन होना चाहिए? जैसा चल रहा है वैसा ही चलने देना चाहिए। आप अपनी राय कमेंट्स में दे सकते हैं। जो भी अपडेट आएगा मैं आगे आपको बताऊँगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट के साथ।